मोदी नहीं तो कौन? कौन है विकल्प?
मोदी नहीं तो कोई भी। हम गली के कुत्तों को वोट दे देंगे लेकिन BJP सरकार को नहीं।
साथियों, आपने अभी ये वीडियो देखा, क्या बोला इस लड़की ने? एक बार फिर देखो, फिर देखो एक बार।
कौन? कौन है विकल्प?
मोदी नहीं तो कोई भी। हम गली के कुत्तों को वोट दे देंगे लेकिन BJP सरकार को नहीं।
देखा क्या बोला इस लड़की ने? हम गली के कुत्ते को वोट दे देंगे लेकिन मोदी को वोट नहीं देंगे। और ऐसा क्यों बोला है पता तुम? आज सड़क के ऊपर युवा उतर करके मोदी के खिलाफ इतनी इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल करें, आप सोच भी नहीं सकते थे कि अपने देश के प्रधानमंत्री के खिलाफ देश का ही युवा इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करेगा। और हमारे देश के सैनिक भी यही बोल रहे हैं। अब मैं आपको वो वीडियो दिखाता हूं हमारे देश के सैनिक क्या बोल रहे हैं। देखो ये, ये है बीर सिंह चौहान जी, जो कि वन रैंक वन पेंशन की लड़ाई में खुद ये शामिल थे। और आपको पता है पिछले एक साल से ज्यादा हो गया जिनको जंतर मंतर पे बैठे हुए हमारे देश के सैनिकों को वन रैंक वन पेंशन की लड़ाई लड़ते हुए, फिर चाहे वो दिल्ली के रामलीला मैदान में कर ली हो, रेवाड़ी के हुड्डा ग्राउंड में करी, लेकिन वन रैंक वन पेंशन की समस्या मानो एक गले की हड्डी बन गई हो अब सरकार की, क्योंकि ना वो दी जा रही है ना वो रोकी जा रही है। 28 लाख से ज्यादा पूर्व सैनिक है जो अभी भी अपनी वन रैंक वन पेंशन की समस्या को लेकर परेशान हैं। वहां उस लड़की ने बोल दिया कि हम गली के कुत्ते को वोट दे देंगे लेकिन मोदी जी को वोट नहीं देंगे। अब देखो बीर सिंह चौहान जी क्या बोल रहे हैं, देखो ध्यान से।
एक साल से वन रैंक वन पेंशन की लड़ाई लड़ रहे, पूरा का पूरा हम इकट्ठे हो चुके हैं। हमारा पूरा डेटा, पूरे सब भाइयों के कॉन्टैक्ट नंबर हर स्टेट से, हर डिस्ट्रिक्ट से हमारे पास है। पूरा हमारा संगठनात्मक ढांचा तैयार हो चुका है। अब इन रावणों का, नेताओं का अंतिम संस्कार करने के लिए वोट से अंतिम संस्कार होगा इनका। फौजी आगे हैं। हम एक साल से मेहनत कर रहे थे।
अब देखा आपने, ये सही कह रहे हैं क्योंकि एक साल से ज्यादा हो चुका है। 20 फरवरी 2023, जी हां मैं सही कह रहा हूं, 20 फरवरी 2023। फरवरी का मतलब है लगभग लगभग सर्दियों का ही समय था, और 20 फरवरी से उस सर्दियों से वो जंतर मंतर पे हमारे देश के पूर्व सैनिक बैठे हैं, देश की राजधानी दिल्ली के अंदर बैठे हैं, उनकी कोई सुनवाई नहीं। अब लगभग चुनाव सर के ऊपर आ चुके हैं, अभी तक भी सरकार की तरफ से कोई, अ, इस तरह का कोई फरमान नहीं कि हमारे देश को कोई अच्छी, अ, सौगात मिल सके या उनको कोई अच्छा, अ, संदेशा कोई सरकार की तरफ से आया हो कि हाँ भाई आप लोगों की वन रैंक वन पेंशन के लिए हम लोगों ने ये काम कर दिया है। अभी भी क्या उम्मीद लगाएं ऐसी सरकार से। वहीं 1.5 से 2 लाख वो युवा जो पेंडिंग भर्ती को लेकर परेशान हैं, जिन लोगों ने पूरी अपनी प्रक्रिया, अ, कर ली थी आर्मी में भर्ती होने के लिए, और केवल और केवल उनको ज्वाइनिंग लेटर आना बाकी था। वो मनहूस, वो कोरोना बीच में आ गया, सरकार को बहाना मिल गया कि अब ये कोरोना चल रहा है, इसके बाद हम लोग इनको ज्वाइनिंग देंगे। और जैसे ही कोरोना निकला उन लोगों की डेट निकल चुकी, मतलब उम्र निकल चुकी थी।
अब सरकार ने हाथ खड़े कर दिए कि अब हम इनको किस तरह से रोजगार दें या किस तरह से भर्ती दें। लेकिन उन युवाओं का क्या दोष था जिन्होंने अपनी पूरी तैयारी करी, पूरी मेहनत करी, हर चीज करी। एक सपना था हम सेना में भर्ती होंगे, हम वर्दी पहनेंगे और अपने देश की रक्षा करेंगे, लेकिन उनके सपनों पे पानी फेरा गया। दो करोड़ युवाओं को प्रत्येक वर्ष रोजगार देने की बात कही थी, दस साल हो चुके हैं, मतलब बीस करोड़ युवाओं को रोजगार दे दिया होगा मोदी जी आपने। जब अपने ही वादों पे आप खरे नहीं उतरे हो ना, तब जाकर के उस लड़की ने बोला है कि क्या नाम है, हम गली के कुत्ते को वोट दे देंगे लेकिन मोदी को वोट नहीं देंगे। और मुझे आखिर खुद मुझे शर्म भी आ रही है कि हमारे देश के युवा अपने प्रधानमंत्री के खिलाफ इस तरह की भाषा बोलते हैं, लेकिन मजबूरी है, मजबूरी है, इस वजह से बोलना पड़ रहा है। ना आज युवाओं को रोजगार है, ना किसान को एमएसपी मिल रही है, ना हमारे सैनिकों को वन रैंक वन पेंशन का लाभ मिल रहा है, ना एमएसपी का मिल रहा है, ना डिसेबिलिटी पेंशन का मिल रहा है। तीन परसेंट जो लोग थे अधिकारी वर्ग, उनको सत्तानवे प्रतिशत का लाभ, और जो सत्तानवे प्रतिशत जवान जैसे थे उनको तीन प्रतिशत का लाभ। कितना लंबा चौड़ा भेदभाव है, कितना लंबा चौड़ा भेदभाव हो। और इन तमाम विसंगतियों को देख करके कहीं ना कहीं आज मांग है कि मोदी को वोट नहीं देंगे, हम गली के कुत्ते को वोट दे देंगे। सैनिक भाइयों, बाकी आप इस पूरी वीडियो मैंने आपको दिखाया, उस लड़की का भी बयान दिखाया, हमारे वीर सिंह चौहान जी का भी बयान मैंने आपको दिखाया। इस पूरी वीडियो को लेकर के आपकी अपनी क्या राय है वो कमेंट में जरूर बताना। हाँ, हालांकि मोदी जी आज भी अपने भाषणों में यही कह रहे हैं कि हमने अपने पूर्व सैनिकों को वन रैंक वन पेंशन का जो अधिकार था वो दे दिया है। वो आज भी कह रहे हैं कि 40 साल पुरानी जो समस्या थी वन रैंक वन पेंशन की, उसका हमने जो लाभ था अपने पूर्व सैनिक भाइयों को और उनके परिवारों को दे दिया है। लेकिन अगर दे दिया है तो फिर पूर्व सैनिकों के सर में क्या खाज है जो वो आज भी अपनी मांग कर रहे हैं कि हमारी वन रैंक वन पेंशन का हमें लाभ दो, हमारी वन रैंक वन पेंशन का जो जांच है या वो करवा दो कि कहां गया हमारा पैसा, हम उनके पास नहीं पहुंच पाया है। इन तमाम तरह की विसंगतियों को देखते हुए आज उस लड़की के अंदर इतनी हिम्मत हुई है कि वो ऑन कैमरा ये बोल रही है कि हम गली के कुत्ते को वोट देंगे लेकिन मोदी जी को वोट नहीं देंगे। बाकी इस पूरी वीडियो को लेके फिर मैं कहूंगा आपकी अपनी क्या राय है, आप लोग इस चीज को कैसे देख रहे हो, उस इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में राय अपनी जरूर देना। बाकी आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर कर देना और कमेंट करना जरूर, अपनी राय देना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।